राश्प्रती बाइडन, फर्स्ट लेडी, डॉक्टर जील बाइडन, डिस्टिंग्विज गेश, उमंग और उच्छा से भरे हुए इंडियन अमेरिकन मेरे प्यारे साध्यों। आप सबको नमस्कार, सबसे पहले तो मैं राश्प्रती बाइडन के मित्रता पूर्ण स्वागत और दिर्ग द्रश्टी पूर्ण संबोधन के लिए उनका रदे से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। कि राड सम करता हुए जुक नामस्का है पूस्छा भॉण पूलिंच प्रेजु पर मटें करते विए थ। फ्रेंड्स आज बाइट आउस में सुशामदार स्वागंच समारब के एक प्रकार से भारत के एक सो चालीस करोड देश्वासियों का गवरो है यह सम्मान अमेरिका में रहने वाले चार मिलियन से अधिक भारतिय मुल्क के लोगों का भी सम्मान है इस सम्मान के लिए बरास्पति बाइडन और डॉक्टर जील बाइडन का उनके प्रति रिदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं Friends, this grand welcome ceremony at the White House today is an honor and pride for 1.4 billion people of India This is also an honor for more than 4 million people of Indian origin living in the U.S. For this honor, I express my heartfelt gratitude to President Biden and Dr. Jill Biden Friends, करिब तीन दसक पहले एक साधारन नागरी के रूप में मैं अमेरी का यात्रा पर आये था और उस समय मैंने White House को बार से देखा था प्रधान मंत्री गणने के बाद तो मैं स्वयम तो कई बार यहां पर आया हूं लेकिन इतनी बड़ी संख्या में इंडियान अमेरिकन समुदाय के लिए White House के द्वार आज पहली बार खोले गए हैं आजिस समुदाय पहली का बारा अजय रखिए के लिए लावाड़ लाह कम जाने के लुवार भार आज पहली में एख कम यह अर तो कि अने इस के लिए अजया गपनिसर अवार आड़ बार ए लावा प्रफ भारत ए लोग अपने तैलेंट, कर्मता और निश्टा से, अमरीका में भारत की शान बढ़ा रहे हैं। आप सब हमारे सबंधों की असली ताकत है आज आपको दिएगे सम्मान के लिए बैराश्पति बाइडन और डॉक्टर जील बाइडन का रदे से अभिनंदन करता हूं उनका जितना धन्यवाद करो उतना कम है The people of the Indian community are enhancing India's glory in the U.S. through their talent, hard work and dedication. You are the real strength of our relationship. I thank President Biden and Dr. Jill Biden for the honor you've been given today. I think I can't thank him enough for this. Friends, भारत और अमेरिका दोनों के समाज और व्यवस्ताएं लोग तांत्रिक मुल्यों पर आधारित हैं। दोनों देशों के समिधान उसके पहले तीन शब्द और जैसा राश्पती बाइडन डेबिल जिसका उलेक किया वीज़ पीपल हम दोनों देश अपनी विवितिता पर गर्व करते हैं। हम सर्वजन हिताए, सर्वजन सुखाए इस मुल्भूत सिधान में विष्वास रखते हैं। The societies and institutions of both India and the U.S. are based on democratic values. The constitutions of both countries begin with the following three words. We, the people, as President Biden just mentioned. Both of our countries take pride in their diversity. Both of us believe in the fundamental principle of in the interest of all, for the welfare of all. Post-Covid काल में World Order एक नया रूप ले रहा है। इस कालखंड में भारत और अमेरिका के मित्रता पूरे विश्व के सामर्थ को बढ़ाने में पूरक होगी। ग्लोबल गुड के लिए बैश्विक शांती, स्थीरता और समरुद्ध के लिए दोनों देश साथ मिलकर काम करने के लिए प्रतिवद्ध है। हमारी मजबूत प्रतिजिक पार्शिप देमोक्राशी की ताकत का स्पस्ट प्रमान है। इन पोस्ट-Covid era, the world order is taking a new shape. In this time period, the friendship between India and the US will be instrumental in enhancing the strength of the whole world. The two countries are committed to work together for the global good and for global peace, stability and prosperity. Our strong strategic partnership is a clear proof of the power of democracy. आज भी हमारी बात्तित बहुत सकारात्मत और उप्योगी रहेगी। आज दो पर को मुझे, U.S. Congress को एक बार फिर से सम्मोर्दित करने का अवसर मिलेगा। इस सम्मान के लिए मैं आपका रुदे से अभारी हूँ। Friends, in a short while from now, President Biden and I will discuss India-U.S. relations and various regional and global issues. I am sure that, as always, our conversation today will be very positive and useful. This afternoon, I will also have an opportunity to address the U.S. Congress for a second time. I am deeply grateful for this honor. मैं यही कामना करता हूँ और 140 करोड भारत वासी भी यही कामना करते हैं कि भारत का तिरंगा और अमेरिका का स्टार एंड स्टाइब्स हमेशा नई उचाईयां छूते रहें। रास्पति बाइडन, डॉक्टर जील बाइडन, एक बार फिर आपके इस ने भरे निमंत्रण के लिए, आपके घर में जोशी भरे स्वागत और आतित्य सत्कार के लिए, मैं आपका और एक सो चालिस करोड हिंदुस्तान वास्यों की तरप से आभार प्रगड करता हूं। जै हिन्द, गॉड़ ब्लेस अमेरिका, बहुत बहुत धन्यवाद।